नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Deva Siloniya और आज मैं दोबारा आप सभी के सामने एक नई यूट्यूब वीडियो लेकर आया हूं। आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने Laptop की स्क्रीन को कैसे रिकॉर्ड कर सकते हो। आज मैं आपको software के बारे में बताऊंगा जिसके थ्रू आप उसको रिकॉर्ड कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो। अगर आपको कई बार कोई स्क्रीन रिकॉर्ड करके कहीं पे शो करनी है या आपको कोई वीडियो बनानी है स्क्रीन रिकॉर्डिंग की, तो आज आप इस वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखिए, आप बिल्कुल अच्छे से समझ जाओगे कि कैसे आपको स्क्रीन रिकॉर्ड करनी है और ये software कैसे यूज़ करना है। वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के थ्रू मिलने वाली हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं मेरे Laptop की स्क्रीन पे, जहाँ पे मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। और उससे पहले मेरा आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिस किसी ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।
अभी हम Laptop की स्क्रीन पे आ गए हैं, जहाँ पे क्या करना है, आपको क्रोम ब्राउज़र में जाना है। जो आपको अभी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, आपको सिंपली उस लिंक को यहाँ पे पेस्ट करना है। अभी जैसे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिंक पेस्ट कर रखा है, तो मैं इस लिंक को ओपन करूँगा। जैसे ही हम इस लिंक को ओपन करेंगे तो हमारा ये यहाँ पे फाइल आ जाएगी। हमें इस फाइल को डाउनलोड करने लेना है। हमारा यहाँ पे ये फाइल हमारी डाउनलोड होनी शुरू हो गई है। मैंने ये फाइल ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है, तो इसलिए मैं अभी इसको कैंसिल कर देता हूँ। और उसके बाद जो हमारी डाउनलोडेड फाइल है मैं उसको ओपन करता हूँ। तो ये यहाँ पे मैंने फ़ाइल ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है, तो मैं इस फाइल को यहाँ से इंस्टॉल करूँगा और मैं ये प्रोग्राम रन करूँगा इसका। सिंपली आपको इसके स्टेप फॉलो करते जाना है, जो भी इसमें स्टेप्स आते रहेंगे उनको आपको फॉलो करना है और आपका बिल्कुल आसानी से ये इंस्टॉल हो जाएगा। इसके अंदर बहुत ही सिंपल स्टेप है, ये आपका software लो इंस्टॉल होना शुरू हो गया और ये आपका software तैयार। अभी आपका software ये यहाँ पे आ गया है स्क्रीन पे। अभी अगर आपको ये यूज़ करना है तो इसका शॉर्टकट भी क्रिएट हो गया है, यहाँ पे ये यहाँ पे software शॉर्टकट क्रिएट हो गया है। तो अभी इसके आगे मैं अभी आपको बताता हूँ कि आपको इसको यूज़ कैसे कैसे करना है। software है वो है apowersoft free screen recorder है। इसके दो वर्जन है, एक पेड है और एक फ्री है। आपका जो फ्री वर्जन है उसमें आपका एक सिर्फ जो छोटा सा यहाँ पे लोगो रहेगा, जो ज़्यादा मेरे को लगता नहीं कि इतना इफेक्टिव है। आप इसके साथ इसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसके फीचर्स और क्वालिटी जो मैंने देखी थी वो बहुत बढ़िया है। तो अभी मैं आपको एक बार चला के दिखाता हूँ इसको कि ये कैसे कैसे यूज़ करना है। उसके लिए आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है software के ऊपर। उसके बाद ये software आपका ऑन होना शुरू हो जाएगा। जैसे ये ऑन होगा तो आपके यहाँ पे कुछ आएगा, थोड़ा सा ये ऑप्शंस आएंगे कि आप अगर पेड वर्जन आपको लेना है तो आप वो कैसे ले सकते हो। तो ये उसके लिए है कि आप अगर आपको लेना है तो, लेकिन अभी के लिए लॉगिन एंड साइन अप, हम अभी के लिए लॉगिन नहीं कर रहे हैं। इसके अंदर हमें डायरेक्ट जो फ्री software है वो यूज़ करना है, तो हम सिंपली इसको हटा देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका ये software कुछ ऐसे खुल जाएगा। उसके बाद जब आपको ये यूज़ करना है तो आप इसकी स्क्रीन कितनी यूज़ करना चाहते हो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अंदर अलग अलग ऑप्शन है, आईफोन के भी हैं और उसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। और अगर आपको जैसे स्क्रीन रिकॉर्ड करनी है तो मुझे मैं सिंपली क्या करता हूँ, फुल स्क्रीन पे क्लिक करता हूँ तो मेरी पूरी की पूरी स्क्रीन इसमें रिकॉर्ड होनी शुरू हो जाती है।
और रिकॉर्डिंग शुरू करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, हम यहाँ पे दो चीज़ रिकॉर्ड कर सकते हैं, एक स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं, एक वेब कैम रिकॉर्ड कर सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए तो आपकी सिंपल आप जो स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हो ये है, और अगर वेब कैम आपको रिकॉर्ड करना है तो आपको वेब कैम पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका यहाँ पे वेब कैम ऑन हो जाएगा, जो अभी आप देख रहे हो ये वेब कैम है। तो अब फिलहाल के लिए हम इसकी स्क्रीन को दोबारा से कन्वर्ट कर देते हैं। तो आपको अगर स्क्रीन रिकॉर्ड करनी है तो कुछ ऐसा इसका इंटरफेस रहेगा। उसके बाद जो यहाँ पे है ये इसका है रिकॉर्ड का, रिकॉर्ड का कि अगर आपको रिकॉर्ड करनी स्टार्ट करनी तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद ये वाला जो ऑप्शन है ये है आपका माइक का। तो अभी आपको यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो सिस्टम साउंड का है। अगर आपको सिर्फ सिस्टम की साउंड अगर आपको रिकॉर्ड करनी है तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। माइक्रोफोन की सिर्फ करनी है और स्क्रीन की नहीं करनी है तो आपको माइक्रोफोन पे क्लिक करना है। और अगर आपको दोनों रिकॉर्ड करनी है तो system and sound and microphone कर देना है, और अगर कोई सी भी रिकॉर्ड नहीं करनी है तो नॉन कर देना। फिलहाल हम इस पर सिस्टम साउंड और माइक्रोफोन साउंड दोनों क्लिक करके रखते हैं, क्योंकि जब मैं रिकॉर्ड करता हूँ तो दोनों को रिकॉर्ड करता हूँ। लेकिन अभी सिस्टम पे क्लिक करते हैं क्योंकि मैंने माइक जो है इसमें नहीं लगा रखा। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे यहाँ पे रिजोल्यूशन का आप मैनुअल भी इसको सेट कर सकते हो, जो फुल स्क्रीन हमने सेट कर रखा है। उसके बाद यहाँ पे आपका ये साइन इन का है, अगर आपको लॉगिन करना है इसके अंदर तो आप यहाँ से लॉगिन भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे जो ये है, ये वाला इसका है ऐप्स का, ये पावर की जो बहुत सारी और ऐप हैं वो भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो। वीडियो एडिटर है, वीडियो रिकॉर्डर है और भी है, वो सब यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद फिर आपके यहाँ पे कुछ ऑप्शंस और हेल्प का आता है कि आपको ऑप्शन और हेल्प अगर यूज़ करने तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। ऑप्शंस पे जब आप जाओगे तो आपका कुछ यहाँ पे ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा, जिसके अंदर रिकॉर्डिंग के और जनरल ऑप्शन है। जनरल ऑप्शन में आपको देखेंगे रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के लिए यहाँ पे शॉर्ट की है कुछ, जैसे कंट्रोल प्लस एफ सिक्स जो है वो शॉर्ट की है रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने की, और कंट्रोल प्लस एफ टेन है रिकॉर्डिंग बंद करने की, पॉज और रिज्यूम करने की है। उसके बाद हाइड की भी है। हाइड की मैं आपको बता देता हूँ, कंट्रोल अल्ट ई, ये आप अगर सेट करोगे तो ये आपकी रिकॉर्डिंग की हो जाएगी। उसके अलावा यहाँ से आप मैनुअली भी कुछ चेंज अगर इनमें करना चाहते हो वो आप कर सकते हो। यहाँ से कंट्रोल एफ सिक्स अगर रिकॉर्डिंग की है उसको आप चेंज करना चाहो शिफ्ट से अल्ट से तो चेंज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ रिकॉर्डिंग पे जाते हैं, जो बेसिक है, जो काउंटडाउन जो है रिकॉर्डिंग से पहले का वो बताएगा, जैसे तीन दो एक करके रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी, जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। आवाज़ अगर आपको चाहिए जब रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी तो यहाँ पे बीप की आवाज़ आएगी। उसके बाद रिकॉर्डिंग बाउंड्री कितना रिकॉर्ड करना है वो भी दिखाएगा, जैसे यहाँ पे दिखा रहा है कि कितना रिकॉर्ड हो रहा है। उसके बाद टूल बार जो है ये वाला ये दिखाएगा। उसके बाद कर्सर जो है वो कर्सर भी दिखाना है तो हमें ये ऑन करके रखना पड़ेगा। वीडियो का जो फॉर्मेट है इसके अंदर कई फॉर्मेट है, W M V, M P four, A V I, M O V, तो हम फिलहाल एम पी फोर पे ही क्लिक करके रखते हैं। उसके बाद माउस का जो स्टाइल है इसमें दो तरह का माउस दिखाई देगा, एक तो ऐसा है सिंपल और एक माउस के साथ येलो स्पॉट दिखाई देगा। तो आप I suggest कि येलो स्पॉट वाला ही क्लिक करें, बेटर शो होगा उससे।
ऑडियो की क्वालिटी भी इसमें तीन तरह की है, हाई, स्टैंडर्ड और लो। वीडियो सेटिंग, जो वीडियो सेटिंग में बिट रेट है इसकी आप वो कम ज़्यादा कर सकते हो। एक एवरेज इसकी जो रहती है वो आठ हज़ार रहती है, उसको आप कम ज़्यादा करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे फ्रेम रेट है, फ्रेम रेट भी आप यहाँ पे इसका अलग ज़्यादा कम ज़्यादा कर सकते हो, सिक्सटी तक है यहाँ पे, तो ये ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव रहता है एवरेज, यही सही रहता है। उसके बाद यहाँ पे कोडिंग का है, जो रिकॉर्डिंग होगी वो किस कोड में होगी। उसके बाद मोड है जो, उसमें भी आपको दिखाया गया कि आपको परफॉर्मेंस पे ज़्यादा ध्यान देना है या क्वालिटी पे ज़्यादा ध्यान देना है या दोनों को बैलेंस रखना है। तो हम बैलेंस पे क्लिक करते हैं और उसके बाद हम अभी रिकॉर्डिंग के लिए बढ़ते हैं। मैं बताता हूँ आपको रिकॉर्ड कैसे करना है। तो आपको यहाँ पे सिंपली रिकॉर्ड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा कि वाटर मार्क इसमें आएगा, माइक्रोफोन इसका ऑफ है और जो शॉर्ट की है वो यहाँ पे बताएगा। उसके बाद हम ओके कर देंगे। थ्री टू वन, ये हमारी रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी और ये कर्सर रह गया है। अब हम इसको शॉर्ट की से ही हाइड कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे वेबकैम स्टार्ट करना चाहते हैं, इसके अंदर एक छोटा सा आप चाहते हो कि रिकॉर्डिंग के साथ आपका वेबकैम भी ऑन हो, तो आप यहाँ पे इजी कैमरा ऑन करेंगे तो आपका यहाँ पे ये छोटा सा कैमरा ऑन हो जाएगा। हम फिलहाल के लिए इसको बंद कर देते हैं ये। और इससे आप ये कुछ अगर आपको यहाँ पे शो करना है, कुछ रेड रेड करके दिखाना है, तो वो सारा भी आप यहाँ से सिलेक्ट करके शो कर सकते हो। अभी मैं आपको बताता हूँ कंट्रोल अल्ट और ई से आप इसकी रिकॉर्डिंग को हाइड कर सकते हो। अब ये रिकॉर्ड हो रही है, आपको यहाँ पे दिखाई देगी। देखो ये इसका जो कलर है वो चेंज होता रहेगा आपका ए पावर software का। तो आप यहाँ से कंट्रोल अल्ट और ई से ही दोबारा इसको वापस ले के आ सकते हो टूल बार को। उसके बाद जैसे ही आपकी रिकॉर्डिंग पूरी हो जाएगी तो आपको यहाँ पे स्टॉप कर देना है। जैसे ही स्टॉप करोगे तो ये दोबारा मैसेज आएगा, आपको इसको काट देना है। और उसके बाद यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन आएंगे, आपको ये रिकॉर्डिंग सेव करनी है वीडियो, तो आपको सेव वीडियो पे क्लिक करना है। अभी ये सेव नहीं है तो इस पर लिखा हुआ है sign up to enjoy more benefits, save video without watermark, free cloud storage. हम फिलहाल के लिए इसको नेक्स्ट टाइम कर देते हैं और यहाँ पे डन कर देते हैं। तो हमारी ये वीडियो जो है वो रिकॉर्ड हो गई है और सेव हो गई है। और ये आप जो सेव हुई है फ़िलहाल ये आपकी विंडो के अंदर जाओगे आप, यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के अंदर जब आप जाओगे तो यहाँ ये पावर का फोल्डर बना मिलेगा, उसके अंदर आपकी ये सारी रिकॉर्डिंग मिलेंगी। आप इसको चाहो तो मैनुअली यहाँ से कहीं और भी सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन यहीं अगर आप रखोगे तो ज़्यादा बेटर लिए काम करेगा, क्योंकि इसके जो software है वो यहीं पे सारे इंस्टॉल हुए हैं। तो आप यहाँ से बाद में उसको कॉपी करके कहीं और डाल सकते हो। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हो।
I hope आप लोगों को समझ आया होगा कि आपको ये software कैसे यूज़ करना है और कैसे डाउनलोड करना है और कैसे इसके अंदर वीडियो रिकॉर्ड करनी है। और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां से जाके इसको डाउनलोड कर लीजिए और यूज़ कीजिए। उसके बाद अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।